हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका इस video के अंदर। आज के इस field tour में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि शटरिंग का मतलब क्या होता है, सेंटरिंग का मतलब क्या होता है और स्टेजिंग का मतलब क्या होता है। तो इन तीनों शब्दों का हम समझते हैं। सबसे पहले यदि अपन बात करें तो ये तीनों ही चीज़ फॉर्म वर्क के अंदर आती है। चाहे मैं शटरिंग बोलूँ, चाहे मैं सेंटरिंग बोलूँ या चाहे मैं फिर इसको आ, स्टेजिंग का पार्ट बताऊँ, ये पूरा सब फॉर्म वर्क के अंदर हम यहाँ पर इंक्लूड कर रहे हैं। अब एक चीज़ सबसे पहले हम देखते हैं शटरिंग। शटरिंग क्या है? चाहे आपकी वॉल हो, चाहे आपके कॉलम हो या चाहे आपकी बीम हो, इसमें जो वर्टिकल फेस पर हम फॉर्म वर्क लगाते हैं उसी को बोलते हैं शटरिंग। जैसे कि यहाँ पर बीम्स में देखना, सबसे पहले ये जो बीम डली हुई है यहाँ पर, है ना, मेरे हाथ में एक रेनफोर्समेंट का रॉड है। ये जो बीम आप देख रहे हैं यहाँ पर, इस बीम में ये जो वर्टिकल फेस पर जो फॉर्म वर्क डला है, ये वाला स्पेशली, इसको हम यहाँ पर बोलेंगे shuttering. In the same way यदि आप देखेंगे यहाँ पर, इधर देखेंगे जरा, तो मैं यदि बोल दूं कि ये कॉलम बना हुआ है, ठीक है, इस कॉलम में जो फॉर्म वर्क यहाँ पर लगा होता है, क्योंकि फॉर्म वर्क में पूरा चारों तरफ कैसा होता है, वर्टिकल होता है फॉर्म वर्क, तो ये पूरा की पूरा कॉलम पे यदि जो लगा होता, फिलहाल में तो ओपन हो गया है, उसको भी मैं यहाँ का क्या बोलता, शटरिंग बोलता। तो कुल मिलाकर कहने का मतलब है कि जितने भी वर्टिकल फॉर्म वर्क्स होंगे हम उसको क्या नाम दे देंगे, क्या नाम देंगे, हम उसको शटरिंग का नाम देंगे। अब सेंटरिंग को देखते हैं। सेंटरिंग मतलब जो हॉरिजॉन्टल फॉर्म वर्क्स है उसको हम सेंटरिंग बोलेंगे। जैसे कि यहाँ पर यदि मैं बताऊं तो ये बीम जो मैंने आपको बताई, ये ऊपर वाला क्या बताया मैंने, वर्टिकल फेस पर, इसको मैंने बताया था शटरिंग। तो ये जो नीचे वाला फेस है इसका, ये वाला नीचे वाला फेस जो है यहाँ पर, ये नीचे वाला फेस कहलाएगा आपका सेंटरिंग। जैसे कि ये स्लैब का सेंटरिंग देखो, ये स्लैब पूरी डल रही है, है ना, ये ये पूरा स्लैब का सेंटरिंग है हॉरिजॉन्टल, ठीक है। तो ये हो गया सेंटरिंग। तो शटरिंग समझ में आ गई, वर्टिकल फॉर्म वर्क। सेंटरिंग समझ में आ गई, हॉरिजॉन्टल फॉर्म वर्क। अब समझते हैं स्टेजिंग। स्टेजिंग मतलब आपके ये प्रॉप्स, ये जो प्रॉप्स लगे हुए दिख रहे हैं, ये डंडे, पूरा भैया एक बार घुमा देना video को चारों तरफ, सब जगह डंडे ही डंडे दिख रहे हैं, घुमा दो चारों तरफ video को, है ना, सब जगह आपको प्रॉप्स लगे हुए दिख जाएंगे, वर्टिकल मेंबर्स जो यहाँ पर आपके फॉर्म वर्क को सपोर्ट कर रहे हैं। ये वुड के बने भी हो सकते हैं, स्टील के बने हुए भी हो सकते हैं। फिलहाल में ये वुड के बने हुए हमें दिख रहे हैं, सस्ते पड़ते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका यहाँ पर प्रॉप्स। अब तीनों मीनिंग समझ में आ गए, शटरिंग क्या होता है, सेंटरिंग क्या होता है, प्रॉप्स क्या होता है। अब मुझे ये देखने में ज़्यादा इंटरेस्टेड है कि भैया यहाँ पर कब किसको ओपन करना होता है। तो मैं IS code पूरा साथ में लेकर आया हूँ। IS code में यदि आप देखेंगे तो जो हमारा शटरिंग है, मतलब जो वर्टिकल फॉर्म वर्क्स है, चाहे फिर वो कॉलम का हो, चाहे फिर वो बीम का हो या वॉल का हो, उसको आप ओपन कर सकते हैं 16 घंटे से 24 घंटे के अंदर, मतलब एक दिन के अंदर आप उसको वर्टिकल शटरिंग्स को ओपन कर सकते हैं। ऐसे ही यदि हमारे पास स्लैब की हम बात करें तो स्लैब में जो हमारे फॉर्मवर्क्स रिमूव होंगे स्लैब के केस में, उसको आप तीन दिन में रिमूव कर सकते हैं, बीम्स में सेवन डेज में। तो तीन आइटम बताया, एक तो मैं शटरिंग का बताया, शटरिंग कब ओपन करना है, शटरिंग हमको ओपन करना है 24 घंटे के अंदर अंदर, ये मिनिमम है, आप इससे ज़्यादा में करिए। उसके बाद मैं स्लैब का बताया, स्लैब में जो सेंटरिंग डली है वो कब ओपन कर सकते हैं, स्लैब में आप तीन दिन में ओपन कर सकते हैं, बीम्स में सेवन डेज में आप ओपन कर सकते हैं, ठीक है। अगला स्टेटमेंट ये है कि जब आप इनको ओपन कर रहे हो तो आप, ठीक है, आप इसको तो ओपन कर दो, ये जो सेंटरिंग है, ये जो फॉर्म वर्क है आपके, ये इसको तो ओपन कर दो, लेकिन ये जो प्रॉप्स है इसको वापस इमीडिएटली लगा दो। प्रॉप्स को तीन दिन चार दिन में ओपन नहीं करना है, ये प्रॉप्स को तुरंत लगा दो वापस। शटरिंग खोलने के बाद, फॉर्म वर्क खोलने के बाद तुरंत प्रॉप्स वापस लगा दो इमीडिएटली, उसकी रिफिक्सिंग करना पड़ती है। तो IS code के हिसाब से अब ये प्रॉप कब निकाले जाएंगे, शटरिंग तो आपने निकाल दी, सेंटरिंग तो आपने निकाल दी, ये प्रॉप्स कब निकाले जाएंगे? तो यदि आपका स्लैब का स्पैन साढ़े चार मीटर से कम है तो स्लैब के केस में सात दिनों में आपको ये प्रॉप्स हटाना है। साढ़े चार मीटर से ज़्यादा स्पैन है तो चौदह दिनों में इन प्रॉप्स को आपको हटाना पड़ेगा, ठीक है। फोर्टीन डेज बाद ये प्रॉप्स हटेंगे पूरे। वहीं पर बीम्स की बात करें तो बीम में थोड़ा ज़्यादा समय लगता है, तो यदि बीम का स्पैन छः मीटर है या छः मीटर से कम है तो उस केस में चौदह दिनों में आपको ये प्रॉप्स हटाने होंगे। छः मीटर से ज़्यादा स्पैन है यदि आपके बीम का तो 21 दिनों में आपको ये प्रॉप्स हटाने होंगे। तब तक इन प्रॉप्स की आपको रिफिक्सिंग करके रखना पड़ेगी, मतलब शटरिंग हटाने के बाद वापस से प्रॉप लगा दी जाएंगे इमीडिएटली। तो ये था पूरा शटरिंग, सेंटरिंग और स्टेजिंग का मतलब। स्टेजिंग मतलब ये पूरा जो स्टेज आपने बना रखा है, ये इस पूरे फॉर्म वर्क को सपोर्ट करने के लिए, उसी को स्टेजिंग हम बोलते हैं। तो ये मैंने पूरा आपको बता दिया, और कब किसको कैसे ओपन करना है वो भी मैंने आपको बता दिया। कभी भी हम ऐसा नहीं करते हैं कि प्रॉप्स को पहले हटा दें और फिर शटरिंग या इसको हटाए, सेंटरिंग को, ऐसा कभी नहीं करेंगे। पहले हम ये वाला आइटम हटाते हैं, ऊपर वाला जो सेंटरिंग और शटरिंग फॉर्म वर्क है वो सब हटाते हैं, उसके बाद ही फिर हम फॉर्म इसको प्रॉप्स को हटाएंगे। तो प्रॉप्स का मैंने आपको बताया चौदह दिन, इक्कीस दिन इस तरीके से हटाया जाता है, ठीक है। तो मैंने एग्जैक्ट डेटा भी आपको बता दिया IS code के हिसाब से। ये IS code I S four five six two thousand है हमारा। जो न्यू अमेंडमेंट आया है, अमेंडमेंट नंबर फाइव, उसके हिसाब से मैं बता रहा हूँ, न्यू क्लॉजेस के हिसाब से। आप पुराना वाला क्लॉज मत देखना, पुराने वाले क्लॉज को हटा दिया गया, रिमूव कर दिया गया है। न्यू अमेंडमेंट में आप देखेंगे क्लॉज नंबर फाइव को, ठीक है। तो आज के वीडियो को यहाँ पर समाप्त करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में और डिटेल में अच्छी अच्छी चीज़ें फील्ड की बताऊंगा, जो कि आपके डायरेक्टली कोर्स वर्क से रिलेटेड होगी, जो आपको पढ़ने में और मज़ा आएगा। तो मेरी तरफ से आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।